मुझे आपके साथ एक मेरा सब्राइज शेर करना चाहती हूँ कल रक्षा बंदन है और of course हम सारे सिस्टर्स का बहुत special days है because हमें रिटल में काफ़ी सारे gifts मिलते हैं भाई ने मेरे लिए एक surprise प्लान किया था मेरे लिए mobile phone order किया है ये रहा वो mobile phone तो चलिए मैं आपके साथ ये मेरा gift जो है share करती हूँ और हम इसे unbox करते हैं तो गाइस ये रहा मेरा रक्षा बंदन का gift surprise gift तो चलिए अब मैं ये खोल कर आपको दिखाती हूँ और इसके features भी आपके साथ मैं share करती हूँ brand new oneplus nord ये रहा हम इसे unwrap करते हैं वाव ग्रे कलर है काफी sexy कलर लग रहा है इसका नीचे एक section है इसमें देखते क्या क्या है तो इसके अंदर हमें दिया गया है इसके अंदर क्या क्या है हम देख लेते हैं वेलकम लेटर है ये oneplus nord की और से हमारे लिए तो साथी में इसके साथ दिया गया है case दिया है phone protection के लिए काफी अच्छा design है इसका और ये काफी flexible और soft है इसका material ये देखिए तो चलिए इसे अब side में हम रखते हैं साथ हमें मिला है 30 watt charging adapter जो की 70% charging 30 मिनिट में कर देता है रेड यूएस बी एटू सी केबल और ये रहा सीम ejector tool ये रहा oneplus nord के कुछ stickers और ये manual दिया गया है इसके अंदर phone के बारे में सारी information दी गई है ये रहा red cable club card तो चलिए अब ये सारी चीज़े हम side में रखतेते हैं front side में दिया गया है dual selfie camera जिसके अंदर आपको मिलेगा 32 megapixel primary camera और 8 megapixel ultra wide angle selfie camera यहाँ पर मैंने कुछ photos क्लिक किये है जो front camera selfies लिये है और back camera सा भी मैंने फोटो क्लिक किये है तो मुझे तो quality काफी अच्छी लग रही है आप भी एक बाद चेक कर लिजिए आपको कैसे लग रहा है camera यहाँ पर मैंने एक फोटो रात में भी क्लिक कि थी यह देखिए और प्लीज कमेंड बॉक्स में मुझे कमेंड किजिए कि आपको camera quality कैसी लग रही है राइट साइड में रहा power lock unlock button अंठीक उसके उपर है alert slider मोबाइल के नीचे साइड दिया गया है यह सिम ट्रे यहां आप सिम इंसर्ट कर सकते हो यहां डेल सिम ट्रे अवेलेबल है इमरी काड के लिए यहां separate slot दिया गया नहीं है साथी में यहां है primary microphone USB port and speaker grill लेकिन यहां 3.5 mm का headphone jack दिया नहीं है आपको type C headphone यूज़ करना पड़ेगा उप साइड में है volume rocker उपर साइड रहा यह secondary microphone बैक साइड में दिया गया है camera setup जिसमें है 48 megapixel primary camera 8 megapixel ultra wide camera 5 megapixel का depth camera और साथ में दिया गया है 2 megapixel का micro camera बगल में दिया है dual LED flash नीचे दी गई है यह one plus की branding और center में दिया गया है one plus का logo चलिए phone को मैं यहां बूट कर देती हूं और देखते हैं इसके आगे के features तो mobile यहां बूट हो गया है अब मैं इसे जली से setup कर लेती हूं यहां है 6.44 इंचेस full HD plus fluid emulate display यहां पर color काफी अच्छे लग रहे हैं यह है 90 hertz display जिस वज़े से स्क्रोलिंग काफी smooth चल रहा है अभी इसका हम video quality चेक कर लेते हैं चलिए मैं अपना ही वीडियो आपको प्ले करके दिखाती हूं काले बाजे के उस बांसुन राइड आप पराम ध्राहता के तर सेरे नानभी मल्हार बन के पर सेरे यहीज़ वीडियो कॉलिटी इसका काफी अच्छा लगा है मुझे ताउंड कॉलिटी भी आपको मैं चेक करके दिखा देती हूं इसका ओडियो काफी क्रिप्स अन ख्लियर है और इसका जो बेस है वो भी काफी सही है सेटिंग में आप देख लेते हैं यहां दिया गया है स्टोरेज जो है 256GB इंटर्नल स्टोरेज अब आट फोन में देखते हैं क्या दिया गया है तो यहां दिया गया है 12GB RAM 256GB स्टोरेज वेरियंट और पोर कैमेरा एड दे बैक एंड टू कैमेरा इन फ्रेंट फोर वन वन फाई एमेच बैटरी लेटिस्ट एंड्रोड वर्जन 10 और राइट साइट के यह बटन से आप कर सकते हो पावर अन उफ साथी में यह बटन गूगल असिस्टंट के लिए डेडिकेटेड है मुझे यह फोन बहुत पसंद आया है आपको भी अगर यह फोन पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बता प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेय सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाए थैंक यू एंड टेक केल